हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं थारनगरी बाडमेर बाइक रैली सीमा सड़क संगटन की ओर से आसारी के पिछतरवी वर्ष गांट के उपलक्ष में नई दिली के राष्ट्य युद्स मारक से निकाली गई बाइक रैली सोंगा शाम बाडमेर पहुँची बाडमेर में छियान पे आर्सीसी ग्रीव पहुचने पर ग्रीव के अधिकारियों और जवानों ने रैली का भवविस स्वागत किया इस दोरान चेतक प्रोजेक राजिस्तान फिचानवे आर्सीसी के ओफिस कमांडिंग बिजे जोगदंड ने बताया कि सीमा सड़कों की वीरता और बलेदान को उजागर करने एवं सीमा सड़कों के उदमय भावना को प्रदर्शित करने के लिए वातावरन में देश भक्त की भावना का संचार इस रैली का मुख्यध है उनके अनुसार रैली के माध्यम से युवाओं को बी आरो में करियर के बारे में समझा कर कुलीन सीमा सड़क संगटन में शामिल होने के लिए प्रेरित किया जा रहा है उन्होंने कहा कि ये एक एतिहासिक वर्ष है और देश क करने के साथ देश प्रेम के संचार को गती मिलेगी साथ युनोने रैली को समर्थन देने के लिए हीरो मोटरकॉप और भारत पेट्रोलियम का आवार्ज उताया मोटरसाइकल रैली टीम में अधिकारी मेजर सुब्रांश मेजर आर्थी भूशन अर्विन मीना समें 10 शंद विशोई सह सयोजक श्री राम ठाका सरपंच मनोहर तेतरवाल ललित संकलेचा डॉक्टर खेमराज कडवासरा उमेश राव दीपक सेविदा समेत ग्रूप के सदस्यों और ग्रामिनों ने रैली का अभिनंदन किया उलेटनिया है कि सीमा सठक संगतन की ओर से आजाद इसको हरी जंडी दिखाकर रवाना किया गया था ये रैली हीरो मोटर कॉप और भारत पेट्रोलियम के सयोग से आजादे का अमृत महुतसव के रूप में स्वतरनत भारत के 75 वर्ष चिनहित करने के लिए आयूजित की जा रही है रैली में भाग लेने वाले 10 बाइक सवार बॉर्डर रोड से बाड मेर, बिकानेर, अमृत सर, फिरोस पुर से गुजरात हुए 25 दिसेंबर 2021 को दिल्ली पहुंचेंगे इस तरह आगामी 6 दिनों की अवधी में ये मोटर साइकल रैली करी 2400 किलोमेटर की दूरी तै करेगी जागरुक टीवी की बाड में से ठाकर रा में इगवाल के रपाउट